हम आगय है हआँ अब हम उतर सकते है सनम का एक मिनिट जरा बारिश हो रही है ओके ओके I'm waiting अंकल एकसान अंकल एकसान कही मैंने आपको वेट तो नहीं कराया नहीं आपको पाश मिनिट पहले या या आयो सनम बिटा गुड अंकल एकसान यह है जान क्या वो रेडी है क्या है वो गुजला एक माधा पक्षी ने बनाया है उसमें ज्यादा इन्वाल मत हो जाना ठीक है मैं निकलता हूँ अम मुझे बहुत सारे काम है तुम में जाए है मिलते हैं अंकल अहसान कि हमेशा ऐसे ही स्वीट रहते हैं एक दम बढ़े हैं सनेम हम कहां आए हैं जान पता चल जाएगा थोड़े और पेशिंस रखो जब मैं छोटी थी तब मुझे घर में किसी ने नहीं अकेला छोड़ा मतलब मेरी मॉम टैड लैला आयान क्या बताओं बहुत शोर हुआ करता था और दुकाम में भी काफी भीर हुआ करती थी और मुझे लिखना बहुत पसंद था एक दिन मैं यहां से गुजर रही थी और मुझे ये जगा मिली जहां काफी बॉर्स आ रहे थे ये वही जगा है और इस जगा के काफी किस्से है प्यार और वफ़दारी की कहानिया मैंने यहां कुछ छोड़ा था था कि एक दिन मैं वापिस आउं को कि दिन मैं मैं प्रा रहां है अँ़ कहीं साल पहले मैंने से यहां छोड़ा था अगर एक दिन मुझे कोई प्यार करेंगे हम एक दूसरे के हाथों में हाथ डालके बादलों की उठान भरेंगे अगर मुझे कभी कोई प्रेमी मिला तो हम खोड़ों की सवारी करते हुए तारों को छुएंगे अगर मुझे कभी मेरा लव मिला तो हम हार एक बल को एक पोयम के दरा जियेंगे और एक दिन मैं ये ख़द अपने प्रेमी को पढ़कर सुनाओंगी मैं तुम्हें खुच से कभी दूर नहीं करूँ नहीं पहां कुछ भी हो जब मैं यहां पिछली बार आई थी तब मुझे एक भी पंची नहीं दिखा तब मैंने अंकल हैसान से यहां गौसला टांगने के लिए कहा था क्या हम यहां पर एक गौसला टांग सकते हैं जरूर ठीक है क्या यह जरूर ही है हां क्या यहां जरूर टांगने के लिए एक भी है तुम सच में कितनी अच्छी हो सलम देखो सभी पंची वाम जगहा पर जा रहे है हां मैं हमेशा से पंचीयों के लिए वाम नेस्ट बनाना चाहती हूँ यह तो अच्छा एलिया तो नहीं सिर्फ बर्ट के लिए बड़ आनिमल्स के लिए भी कुछ करना चाहिए जैसे डॉग्स, कैट्स, यह नो, सब के लिए क्या कहती हूँ मैंने काफी डॉग्स देखे रोड ने चलो उनको खाना खिला है क्या कहती हूँ हां ठीक है हमे एक अनिमल हाउस बनाना चाहिए वाट दीक है हां चलो लेट्स प्रोटेक अनिमल्स लेट्स केट वाँम यहाँ थान्द है बताओ मुझे चलो अंदर चलो के लिए हां मैं यह चाहिए लिए लिखाँ सुबा कितने अच्छी हुई ना हलो मुझे आपसे कुछ बात करनी थी मैं आपका ही इंतजार कर रही थी मैं अपना काम करने जाती हूँ ठीक है सनीव कैसी हो तुम मैं अच्छी हूँ मिस्टर जान सब ठीक हो जाएगा आपको तो पता ही होगा हां हां जानता हूँ काश ऐसा ना हुआ होता है अब हम क्या कर सकते हैं बस हो गया मुझे अब कुछ पल के लिए अखिला रहना है तो मैं क्या अपनी आमबर ली दे सकती हूँ पर ये हफता हमार लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है कुछ ज्यादा ही हमें कैंपें मिला है रेड मौड कॉस्मेटेक्स के लिए और हमें उन्हें प्रूफ करना होगा हमारी केपिबिलिटीज दिखानी होगी तो तुम नेक्स वीक ले ले लेना इस वीक अगर साथ रहोगी तो अच्छा रहे हो हमें तुम्हारी जरुवत होगी है ठीक है मिस्टर जान थांक यू थांक यू ओके गाईज हम अब सबसे बेस्ट पार्ट पर पहुचे हैं ब्रेंस्टामिंग हाँ इग्जाक्ली अब सभी ने प्रोड़क्स वाइ किये होंगे बताईये कैसे हैं ओके, सब एक एक करकी बताओ, चलो मिस्टर जान, मेरा वाला थोड़ा कॉंप्लिकेटेड था, मैं बताता हूँ हाँ, जीजे, मैं सुन रहाँ आप सभी को सिंडरला की कहानी तो पता ही होगी एक दिन एक राजकुमार एक बॉल पाटी अरेंज करता है हाँ, उसे तयार होना है ना जे जे, ये कहानी हम सब को बहुत अच्छे से पता है हाँ, हाँ, आप सब जानते हो कि ये परियों की कहानी है पर मुझे एक पॉइंट तक आना है फिर वो एक अच्छे जगा आकर एक शौप में इंटर करते हैं हाँ, विडर से परियों क्या पहुत tip परियों की जे परियों की स्तोरी का है हाँ, मिस्टर जान, मैं पहुंची रहा हूँ, महाँ, महाँ पहुंची रहा हूँ सुन ये, सुन ये और फिर सिंडरेला कहती है कि पिर मेरे बालों का क्या, और मेकप, परी कहती है कि मैं एक परी हूँ, मैं बस अपने जदू से सब करवादूँगी, समझ रही हो न। पिर Cinderella चिलाती है, अगर तुम सच में अपने जदू से सब ठीक कर सकती हो तो फिर हम यहां क्यों आएं हैं, You know, फिर परी कहती है, हमें ऐसे ही जीना पड़ता है, हमें ऐसे ही सोशलाइज होना पड़ता है, और यही जिंदगी है, सिंडरला कहती है, ठीक है, मेरा मेकप मैं खुद करूंगी, और परी नाराज हो जाती है, और फाइनली सिंडरला बॉल में जाती है, फिर आधी रात हो ज कपड़े बदल जाते हैं, उसकी गलास की सैंडल भी वही fallait चूटिस जाती यह यह रहा मेरा वजयन, पर इसमें उसकी सैंडल मिलती ही नहीं है तो राजकुमार उससे पकड़ता है और उसके चहरे को देखता है और कहता है ये वही लड़की है सिर्फ कपड़े अलग हैं वो काफी मिजरेबल लग रही है पर एक चीज है जो अभी तक बदली नहीं है वो क्या है क्या है चेहरा रेड मौड प्रोड़क्स यूज करके उसका मेकप उत्रा ही नहीं सब कुछ चला जाएगा पर रेड मौड वही रहेगा और फिर पटाके खूटते हैं हर जगा खुशिया आती हैं घोडे आते हैं बहुत सारे घोडे आते हैं ऐसा ही कुछ पर मुझे नहीं लगता है पर मिस्टर जान मुझे लगता है कि आप ही वो प्रिंस बढ़िया रहेंगे क्या कहा तुम सच में अच्छे हो जेजा थांक यू बरी माट ओके मिस्टर जान फिर नेकेड किंग का क्या हम उसकी न्यूडिटी को भी कवर कर सते हैं हमारे प्रोड क्या है इतना बुरा नहीं है हम यह लेख लेते हैं यह स्लोगन मिनरल वाटर के लिए भी हो सकता है यह प्रोड़क्ट पर एमपसाइज नहीं करता और कुछ तुम भी अब एक स्क्रिप्ट राइटर बन चुकी हो तो हम भी तुम्हारे आइडियास सुनने के लिए एकसाइटेड है पर अगर तुम कहो कि तुम्हें यह सब बक्वास लग रहा है तो कोई बात नहीं क्या तुम यह कहना चाह रही हो कि अब हमें सिर्फ तुम्हारे प प्लीज हमारे प्राइट की स्केल सबसे वाइड है मेरे कहने का मतलब यह है कि हम हर एज ग्रूप की लड़की को अड्रस करना चाहते है तो हमें हर आउरत की जिंदगी में आने वाले सबसे खुशी के पल से शुरुआत करनी चाहिए यह क्या लगता है वो क्या है शादी का मेक अप खुद करें ये बहुत इंपोर्टन्ट है ये एक रूटीन नहीं ये एक रिच्वल है हाँ सनेम क्या तुम पॉइंट पर आओगी मेक अप शादी में सबसे ज़्यादा इंपोर्टन चीज है व्राइड के लिए उसके घरवालों के लिए व्राइड मेर्स के लिए ये एक बहुत ही इंपोर्टन्ट चीज होती है ओके सनेम क्या तुम प्लीज पॉइंट पर आजाओगी इमाजिन करो एक दुलहन शादी कर रही है वो सुबह उठती है अपने पजामा में और उन सभी कॉस्मेटिक के साथ वो एक खुबसरत दुलहन बन जाती है और फिर वो अपना मारे दिल नोटबूक अपने लिपस्टिक से साइन करती है और हमारा स्लोगन है कि मेक अप यह अच्छा लगा यह वागए अच्छा एडिया बाखी लोग क्या कहेंगे है हाँ यह बहुत अच्छा है मुझे स्टार्टिंग पॉइंट अच्छा लगा कि एक वुमन अपना खुद का मेक खुद कर रही है बाखी बहुत अच्छा रहा से लिए तुम्हें अच्छा ल मुझे कुछ पूछना है, तुम इतनी इंटेलिजेंट, ब्यूरिफल और प्यारी कैसे हो सती हो, मुझे तो समझ ही नहीं होता है, कि तुम ये कॉम्बनेशन कैसे मैंनेज करती हो, मतला घसा क्या तुम मैं बता मुझे, क्या, अन्बलीवेबल, ये औरत एक पिराना है, उसे आपके खुश्पू आती है, आपको समझा रहा है, अहाँ जेदा, नहीं, मैं भूला नहीं हो, मैं कैसे भूल सकता हो, ओके, ठीक है, मिलते हैं, भाई, दिनर हाँ, फिर से दिनर, मैंने एक डॉक्यूमेंटरी में पढ़ा था कि ये जो पिरानास है न, वो एक जाइनो को भ इनाएज़न स L Limited ऑनास है, और भी अनके भूख नहीं मिलती है, आखिर वो पिर भी उनके भूख नहीं मिलती, वो ऐसे ही खाते जाती है, ये ऐसा हुआय की मैखिनन और इननर कांपनी केया रिप्रेसेंटिटीव हैं, उन्होंने मुझे डिनर पर इंवाइट किया है, मेरी क मत आपके लिए एक सल्यूशन डूंडा है, हम आपके लिए एक संविच बनाएंगे, मैं जाकर असमान से मेट लेकर आओंगे, कुछ संविचेश और सम्छी तरैंग्स, यह अछी गनाश करने के लिए, हम एक अच्छी ऑपरचनेटी रहे है, हमारा स्लोगन एनॉइच करने के आप प्यार में है? हाँ, बलकुल. साम. वैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको सब देख रहे हैं, Mr. Jan. मैंने सबको उनके काम पर भेज दिया है, मैं आपको ये बात इन्फॉर्म करने आया हूँ कि आप प्लीज कंफिटेबली बात किजे अकेले में, मैं तो लाइट्स भी ढीम करने वाला था, ताकि यहां एक रॉमैंटिक एक्मस्पिया बन जाए, पर मुझे स्विश नज़ा नहीं आ रहा, लाइट्स दिम कैसे करो? अरे हाँ, यहां यहां एक पैनल है, मैं अभी जा कर कुछ करता हूँ, ओके आप अपना काम कीजिये, मैं भी अपना काम पिनिज करता हूँ, ओके? सब लोग काम पे लगो! ओ, मैं चाई पियूंगी हम, very good जान, आपने तो मुझे डरा ही दिया जान देवे, तुम कोई स्ट्रेंजर नहीं, ऐसे यू रियाक्त तर रही हो हाँ, पर आप एकदम चुपचप से ही हाँ आ गए, तो मुझे डर लगा तुम क्या कर रही थी? प्रॉड़क्स ट्राइक ये क्या? हाँ, बहुत अच्छे है, आप अपने हाथो ना उस पर ट्राइ करते हैं नए, नए, चीक है, मैंने हाथ पर लगाया है, देखो ना कितना सॉफ्ट है मुझे, तुम्हारे हाथ नहीं पकड़ने, ये अच्छी बात नहीं है हम काम पर है, ये एथिकल नहीं है, इसलिए मैं तुम्हारा हाथ नहीं पकड़ूगा तुम मुझे जाकर सब के हाथ पकड़ लेने चाहिए, क्या कहती हो? किसी का भी, पर ये तो बिल्कुल भी एथिकल नहीं होगा हाँ, मैं वहीं कह रहा हूँ, पर तुम ट्राइ करो, मैं तुम्हें रोकना नहीं चाहता, तुम जो कर रही हो, वो करती रहो ठीक है, मैं ट्राइ करती हूँ पर तुम ऐसे ट्राइ मत करो, एक जिगे मत रखो ना ऐसे करो, चलती चलती अहां, ऐसे मुवमेंट करते करते काफी क्रियेटिव रहेगा. यह अच्छी बात है. जान. हां, बोलो. मुझे पता चल कहा. क्या, क्या समझा है तुम्हें? मैं समझ गई आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं. हां. आप मुझे से वह छुपा नहीं सकते. अहां, मुझे पसंद है. और मैं तो एक शकारी की तरह तुम्हारे पीछे पढ़ूँगा. क्यूंकि तुम्हें भी यह काफी अच्छा लगता है. यह तुम्हारा नेचर है. तुम हमेशा यही चाहती हो. तुम यही चाहती हो कि सामने वाला हमेशा तुम्हें चेस करता है. सही गह रहा हूँ ना मैं? मज़े खुशी होगी अगर आप मेरे बारे में गलत ना सोचे. नहीं, कुछ एक्सेप्शिन्स होते हैं. मैंने ऐसी कह दिया था बस. ज़ादा सोच हो मरत. ठीक है. वैसे टाइम क्या हो रहा है? कितने बज़े है? अगा, I mean, लेट हो गया होगा. मैं जाकर तयारी कर लेता हूँ. आज रात को डिनर करने जाना है. मुझे लेट नहीं होना चाहिए. तो तुम चाहे जो करो, ये कॉस्मिडिक्स ट्राइ करो, ठीक है? मैं चलता हूँ. ओके? बाद में बढ़ाएं. पर लेट मत होना, उन्हें जादा इंतजार मत करवाओ. लेट मत होना. रोज रोज डिनर हाँ? लेट मत होना. लेट. क्या चल रहा है? क्या चल रहा है? अम सौपसिट या जीजे. क्यों सनेम, क्या हुआ, बताओ मुझे. वो जादा के साथ डिनर पर जा रहा है. वहां मैकिन डॉन भी रहेगा पर फिर भी. उनके साथ वो रहेगी ना, इसलिए. एक बिजनिस डिनर को लेकर तुम्हें इतनी जलन हो रही है? जीजे. और इस बात की भी कि इतने साल उन्होंने मेरे बिना कुझा रहे है. कैसे सनेम? हाँ, ये काफी पॉइटिक है, पर ये सच है. मुझे उनके साथ उनके स्कूल देश से होना चाहिए था. उनका वो माउंटन काइम बिंक आश में उस वक्त उनके साथ भी हो दी. तो कितना मज़ा था? सनेम, शान्त हो जाओ, शान्त हो जाओ. मिस्टर जानने क्या किया? उन्होंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर सब के सामने कनफेस किया कि वो तुमसे प्यार करते हैं. वो पहले मा को पोलो जैसे थे, और अब देखो, वो एक घर की बिल्ली बन गए हैं, किसलिए बस तुम्हारे लिए? सेच में? और नहीं तो क्या, मैं तो अरे, आवा. जेजे, मैं कॉफी लेने आई हूँ. सही जगा आई हैं, दीजी. मैंने तुम दोनों की सारी बाते सुन ली हैं. हाँ, हाँ, वो तो समझने वाली बात है. मुझे, मेरे बॉर्डर्स प्रॉस नहीं करने हैं, पर… जाँ, कहिए. सनम, वो एक बिस्निस डिनर है, और एक कंप्री के रेप्रेजेंटेटिव को वहाँ जाना चाहिए. तुम्हें वक्त की साथ आदत हो जाएगी, अभी तो बहुत मश्री है. यह हमेशा मुझे स्रेंट्स देती है, और मोटिवेट करती है. यह कोई और बजाएंगी, तुम शादे चाहिए. सनम, यह जगे इतनी अंटाइडी क्यों है, बताओगी? मैंने अभी इससे समझानी की कोशिश की, मिस्टर जान, चलने की कोई बात नहीं है, इसे प्रोफेशनल होनी की ज़रुरत है. ना उसके बार मैं बात नहीं कर रहा हूँ, हमें डिनर पर जाना और यह सब यहां क्यों रखा हुआ है? कहां? डिनर पर? हां, शलो, हम लेट हो रहे हैं. मुझे आने में थोड़ी देर मुझे आजाओ ना अच्छा सा डिनर किलाओंगी चल दिगर आओ मॉम क्या हुआ देखो जान ना तुम्हारे साथ खिलवाड कर रहा है और वो तुमसे शादी नहीं करने वाला है सा मैगजिन में लिखा हुआ है मॉम कोई बात नहीं है ऐसे इंटर्व्यूस पर कभी पर्सनल लाइफ के बारे में सच नहीं बताते हैं मैं आपको घर आकर सब एक्स्पिलेंट करूंगी ओके अब मुझे चाना होगा देनकी मैंने कहो ना लेट मत हो ना क्या हुआ डालें कोई प्रॉब्लम है वो मॉम ने आपका मैजन वाला इंटर्व्यू पढ़ा है से लिए ओ वो इंटर्व्यू पढ़ा है देखो तुम चानती हो मुझे वो मजबूरी में बोलना पड़ा है आएंडर्स्टैन आपको मुझे एक्स्प्लेन करने की कोई ज़रत नहीं है ओके तो तुम अपनी मॉम से इस बारे में बात करके सॉल्फ कर लोगी न हाँ करूंगी चले अब अहां चलिए कर दो अबूर्स्टैन आपको मुझे चलिए